नमो नारायण, नमो नारायण। जय गौ माता, वंदे मातरम। भारती को प्रणाम और हृदय से ओम शम शनिश्चराय नमः। फिर दर्शकों, मित्रों, साथियों, किसी एक इंसान की आप मदद करेंगे ना तो उसकी दुनिया तो नहीं बदलेगी, लेकिन जिस इंसान की आप मदद करोगे ना उसके जीवन में खुशी जरूर आएगी। किसी इंसान की मदद करने से दुनिया नहीं बदलती, लेकिन उस व्यक्ति की दुनिया जरूर बदल जाएगी। और एक बात ध्यान रखिएगा, इससे आपको संतोष मिलेगा, सुख की नींद आएगी। और जिस व्यक्ति के पास संतोष है और गहरी नींद है, फिर उसे दूसरों से या ईश्वर से भी कुछ मांगने की जरूरत नहीं है। सारी इच्छाओं का आनंद इन दो चीजों में कि मन में संतोष बना रहे और गहरी नींद आए। करिए लोगों की मदद की संतोष भी रहे आपको और नींद आपको अच्छी आए। नमो नारायण। आज की दाती gurumantra में बात करते हैं 13 August 2024 की राशिफल और पंचांग। राशिफल पे आऊं उससे पहले आज का पंचांग। श्रावण मास शुक्ल पक्ष की अष्टमी, विक्रम संवत 2081, श्रावण मास की 29 प्रवृत्ति, सख्त 1946 श्रावण 22, तदनुसार मंगलवार 13 August 2024। सूर्यकालीन तिथि अष्टमी है। तिथि का जो समाप्ति काल है सुबह नौ बजकर इकतीस मिनट, अगली तिथि नौमी होगी। सूर्यकालीन योग ब्रह्म योग है। योग का समाप्ति काल शाम चार बज के चौंतीस मिनट, अगला योग यंत्र होगा। और सूर्यकालीन कर्ण भवकरण है। कर्ण का समाप्ति काल सुबह नौ बजकर इकतीस मिनट, अगला कर्ण बालव होगा। सूर्यकालीन नक्षत्र विशाखा नक्षत्र, नक्षत्र स्वामी बृहस्पति देव, नक्षत्र का जो समाप्ति काल है वो सुबह दस बजकर चवालीस मिनट, अगला नक्षत्र अनुराधा होगा। और नक्षत्र स्वामी शनिदेव, यानी बृहस्पति देव और शनिदेव के नक्षत्रों में चंद्रदेव का संचरण है। चंद्रदेव वृश्चिक राशि में है। 12 राशियों पर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा, मैं आपकी राशिफल की चर्चा करूंगा, लेकिन उससे पहले आज के ग्रह योग। प्रातःकालीन लगन कर्क लगन है। सूर्यदेव कर्क राशि में, चंद्रदेव वृश्चिक राशि में, मंगलदेव और बृहस्पतिदेव वृषभ राशि में, बुधदेव और शुक्रदेव सिंह राशि में, शनिदेव कुंभ राशि में, राहुदेव और मीनदेव, राहुदेव मीन राशि में और केतुदेव कन्या राशि में। यह ग्रहों का संचरण और इसी आधार पर 13 August 2024 का मैंने राशिफल लिखा है। आज का जो अभिजीत मुहूर्त है वो प्रातः ग्यारह बजकर उनसठ मिनट से लेकर दोपहर बारह बजकर बावन मिनट तक रहेगा। अभिजीत मुहूर्त की जो अवधि है वो तिरपन मिनट है और ये तिरपन मिनट आज के दिन कोई भी शुभ कार्य करने के लिए सबसे उत्तम मुहूर्त। कोई भी नया और शुभ कार्य जिस कार्य में चिरकाल तक लाभ लेना उसे अभिजीत मुहूर्त में करें, और अभिजीत मुहूर्त भगवान श्री हरि को बहुत प्रिय है। मित्रों साथियों, किसी भी शुभ कार्य को करने के लिए चौगड़ियों का अपना महत्व है। शुभ का चौगड़िया, लाभ का चौगड़िया और अमृत के चौगड़ियों में यदि आप शुभ कार्य संपन्न करेंगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा। लाभ का चौगड़िया सुबह दस बजकर सैंतालीस मिनट से लेकर दोपहर बारह बजकर छब्बीस मिनट, अमृत का चौगड़िया दोपहर बारह बजकर छब्बीस मिनट से लेकर दोपहर दो बजकर पांच मिनट तक, शुभ का चौगड़िया दोपहर तीन बजकर चौवालीस मिनट से लेकर शाम पांच बजकर तेईस मिनट तक रहेगा। आज का जो राहु काल है वो दोपहर तीन बजे से लेकर साढ़े चार बजे तक। राहु काल के दौरान शुभ कार्य करना, सौदा करना, पूंजी निवेश करना अनुकूल और उचित माना नहीं जाता, ऐसी मेरी सलाह और मर्जी आपकी है। नमो नारायण। यात्रा उत्तर दिशा की ठीक है। आज के दिन यात्रा पे जाने से पूर्व गुड़ का सेवन करके यात्रा पे निकलेंगे तो कष्ट कम आएगा। फिर दर्शकों मित्रों साथियों, समय साधन परिस्थितियां और काल में बहुत परिवर्तन आया और इस समय यात्रा के अति आधुनिक साधन है, इसलिए किसी भी दिशा में यात्रा करें, मेरा प्रतिबंध आपके ऊपर नहीं। हाँ, जब आप यात्रा के लिए घर से बाहर निकले तो पहले सात कदम उत्तर दिशा की ओर जाए, इष्ट देवता, कुल देवता, पितृ देवता का ध्यान करते हुए मंगलमय यात्रा की कामना के साथ राइट टर्न लीजिए और यात्रा पे जाएंगे तो कष्ट कम आएगा। न मनाए मित्रों, लेकिन मैं आपसे जानकारी देना कि ये जनरल प्रोडक्शन है। आप अपने बारे में कुछ जानना चाहते हैं, आप अपनी जन्म कुंडली को दिखाना चाहते हैं, क्योंकि आपके बारे में सही जानकारी आपकी जन्म कुंडली से मिलेगी। तो मेरा निवेदन है, नीचे नंबर आ रहे हैं, इन नंबरों पर संपर्क करके आप मेरे से संपर्क स्थापित कर सकते हैं। अवश्य मैं आपको सहयोग करूंगा। हाँ, जो फोन उठाएंगे वो आपसे कहेंगे कि गुरु महाराज जी से, daati maharaj से बात करनी है तो आपको गौ सेवा करनी होगी। मित्रों और साथियों, मेरा संपूर्ण जीवन गौ गौ सेवा के लिए, मेरी गायें सुखी रहे, मैं ये कार्य करता हूँ। समयकाल परिस्थितियां हमेशा एक सी नहीं रहती साथियों। मेरी आर्थिक स्थिति इस समय थोड़ी सी कमजोर है और मेरे पास गायें हैं, मेरी गायें सुखी रहे, मैं आप लोगों की सेवा में हूँ। तो ये मेरा आदेश भी लोगों को है कि लोगों से कहिएगा गायों की सेवा करें। तो जो लोग आपको फ़ोन पर कहते हैं कि गायों की सेवा करें तो उसको अदरवाइज मत लीजिएगा, ऐसा मेरा ही निर्देश है। लेकिन मैं धन कमाना नहीं चाहता हूं, नहीं मुझे धन चाहिए। वर्तमान परिस्थितियों को देखते हुए मेरी गायें सुखी रहे, मैं आपसे निवेदन कर रहा हूं, बाकी आपकी मर्जी। मेरा एक छोटा सा निवेदन है मित्रों और साथियों, आप सभी लोग शनिधाम का जो नंबर है, गौशाला का नंबर है, उस पर आप फोन करते हैं। जो लोग वहां काम करते हैं उनका ऑफिस का अपना एक टाइम है। आपके फोन जो उठाए जाएंगे वो सुबह नौ बजे से लेकर शाम आठ बजे के बीच में उठाए जाएंगे। इसलिए मेरा निवेदन है कि आठ बजे के बाद आप फोन नहीं करें, आपके फोन इस बात की फिर वहां जानकारी आपको कोई नहीं देगा। तो जो भी जो शनिधाम के नीचे नंबर आ रहे हैं गौशाला के, इन नंबरों पर संपर्क जो होगा वो सुबह नौ बजे से लेकर शाम आठ बजे तक की होगा, इस बात का ध्यान रखिएगा। फिर दर्शकों मित्रों साथियों, 13 अगस्त आपका जन्मदिन या फिर शादी की सालगिरह, तो मेरी ओर से आपको हार्दिक शुभकामनाएं। आपका जीवन खुशियों से भरा रहे, शनिदेव के श्री चरणों में मेरी प्रार्थना। 13 अगस्त आपका जन्मदिन या शादी की सालगिरह, तो जो उपाय बताने जा रहा हूं ये पूरे वर्ष भर आपको लाभ और सफलता देगा। यदि शादी की सालगिरह है तो पति पत्नी दोनों इस उपाय को करें, अगर जन्मदिन है तो इस उपाय को आप खुद करें। आज प्रातःकाल नित्य कर्म से स्नान और सर्वप्रथम भगवान हरि विष्णु का ध्यान करते हुए नारायण के श्री चरणों में कमल का पुष्प भेंट कर दें। तत्पश्चात मां भगवती के श्री चरणों में ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाई बिचे दुर्गा नवर्ण मंत्र का जाप करते माँ भगवती के श्री चरण में 108 गुलाब के पुष्प जरूर अर्पित करें यदि आपका जन्म 13 अगस्त को हुआ है। तो ये अद्भुत उपाय है। तत्पश्चात प्रातःकाल नित्य कर्म में स्नान उपरांत पूजा स्थान से दक्षिण पश्चिम स्थान में शुद्ध आसन बिछाइए, चौमुखा घी का दीपक जलाइए, गजेंद्र मोक्ष स्तोत्र के 11 पाठ करें। तत्पश्चात शनि पतनाम स्तुति का एक माला यानी ओम शम शनिश्चाय नमः, ध्वजनी धामनी चैव कंकाली कलह प्रिया कंटकी कलही चात तुरंगी महिषी अजा, ओम शम शनिश्चराय नमः 108 बार जाप करें। जाप के उपरांत सवा किलो, सवा आठ किलो तेल एक पात्र में लीजिए। ऐसा आपको 8 पात्र में तेल लेना है। लोहे के पात्र में सवा आठ किलो, सवा आठ किलो, सवा आठ किलो, सवा आठ किलो, 8 जगह तेल लेना है। उसमें मुंह देखें और ये भगवान शनिदेव के श्री चरणों में अर्पित कर लें। अब ये उपाय आप शनिवार को करके देखिएगा, हर शनिवार को अब करिए। यदि आप बड़े व्यापारी है, कारोबारी है तो ये उपाय करके देखिएगा, कष्ट परेशानियां दुखों से छुटकारा मिल जाएगा। नमो नारायण। आज के दाती gurumantra में मैं बात करूंगा आपके राशिफल की। जो राशिफल है आपकी चंद्र राशि, आपके नाम राशि पर आधारित है। राशिफल पुरुषों के लिए भी है, महिलाओं के लिए भी है, बुजुर्गों के लिए और बच्चों के लिए। सबसे पहले बात करूंगा मेष राशि, अष्टम भाव में चंद्रदेव, और अष्टम भाव में चंद्रदेव बृहस्पति देव और शनिदेव के नक्षत्रों में संचरण कर रहे हैं। बहुत जरूरी है। सितारों की चाल इस बात का संकेत दे रही है कि मेहनत है, परिश्रम है, संघर्ष है, लेकिन उतना फल नहीं मिलेगा जितना मिलना चाहिए। आज कठिनाइयों का सामना करना पड़ेगा। छोटी सी भूल परिवार में कलह का कारण बनेगी। जमींदार के बंटवारे को लेकर तनाव है। भूमि और वाहन के कार्यों में हानि का प्रबल संकेत और वाद विवाद से दूर नहीं रहे तो कानूनी समस्या भी है। वाहन प्रयोग में सावधानी बरतनी पड़ेगी और धन उधार दिया तो मोटा नुकसान हो जाएगा। विद्यार्थी और युवाओं को आज के दिन बड़ी सावधानी से काम करना पड़ेगा, नहीं तो परेशानी है। क्या करें, कार्य क्षेत्र में नियमों का पालन बहुत जरूरी। क्या ना करें, अपने अधिकारों का गलत प्रयोग ना। शुभ अंक एक, शुभ रंग लाल, भाग्य आपके पक्ष में केवल 30% लाभ का संकेत है मेष राशि वालों। ओम वीर ध्वजाय च विद्महे विघ्न हस्ताय च धीमहि तनु भौम प्रचोदयात्। ये मंगल देव की गायत्री है। श्रद्धानुसार जाप करने से कष्ट परेशानी या दुखों से छुटकारा मिलेगा। नमन। और बात करते हैं वृषभ राशि। सप्तम भाव में चंद्रदेव और सप्तम भाव में चंद्रदेव बृहस्पति देव और शनिदेव के नक्षत्रों में संचरित ग्रह गोचर सुफल लाभ सफलता का संकेत है। आर्थिक संकोच समाप्त होगा। नौकरी के क्षेत्र में उन्नति का अवसर प्राप्त होंगे। राज्य पक्ष से धन लाभ और सहयोग मिलेगा और दाम्पत्य जीवन सुखी रहेगा। कैरियर और एजुकेशन में अनावश्यक व्यंग्य बाधाओं परेशान से मुक्ति मिलेगी। रचनात्मकता बढ़ेगी। समय अनुकूल है। कैरियर के नए और शिक्षा के क्षेत्र में सफलता के उत्तम अवसर भी है। क्या करें, राजनीतिक और सामाजिक जीवन को संतुलन करने की कोशिश करें। क्या ना करें, अपनी दिनचर्या को अनियमित ना करें। शुभ अंक दो, शुभ रंग नीला, भाग्य आपके पक्ष में 60% लाभ का संकेत है वृषभ राशि वालों। ओम अश्वध्वजाय च विद्महे धनुर्हस्ताय च धीमहि तनो शुक्र प्रचोदयात्। ये शुक्रदेव की गायत्री है। श्रद्धानुसार जाप करेगा, दिन अच्छा बीतेगा। नमन बात करते हैं मिथुन राशि। छठे भाव में चंद्रदेव और छठे भाव में चंद्रदेव बृहस्पति देव और शनिदेव के नक्षत्रों में संचरित समय उत्तम है। शुभ और मांगलिक कार्य संपन्न होंगे। पुराने मित्रों से मिलने का अवसर मिलेगा। नौकरी के क्षेत्र में अनुकूलता आएगी और कंपटीशन और परीक्षा में उत्तम अवसर और लाभ का संकेत है। विद्यार्थी और युवाओं के लिए समय अनुकूल है। आपका कैरियर, आपकी नौकरी, आपका व्यवसाय सफलता के उत्तम संकेत दे रहा है। लेकिन रात्रि भ्रमण कम करें और शिक्षा के क्षेत्र में थोड़ी सी मेहनत करेंगे तो सफलता मिलेगी। क्या करें? बहुत जरूरी, बहुत आवश्यक है विचारों में शुद्धता रखना। आज बहुत सी आवश्यकता है आज विचारों को सकारात्मक रखना। क्या न करें, अपने कार्य के लिए दूसरों पर निर्भर न रहे। शुभ अंक एक, शुभ रंग हरा। भाग्य आपके पचहत्तर परसेंट लाभ का संकेत मिथुन राशि वालों। ओम गज ध्वजाय च विद्महे शुक्र हस्ताय च धीमहि तन्नो बुध प्रचोदयात्। ये बुद्धदेव की गायत्री थोड़ा सा मन से भाव से जाप कर लीजिएगा, कष्ट परेशानी दुखों से छुटकारा मिलेगा। नमन। और बात करते हैं कर्क राशि, उससे पहले हर रोज की तरह आज का वैदिक ज्योतिष सूत्र। फिर दर्शकों मित्रों साथियों, किसी भी जातक की जन्म कुंडली में सूर्यदेव तुला राशि यानी सात नंबर अंक में कहीं भी विराजमान हो, उस व्यक्ति को, उस व्यक्ति को अपनी वस्तुओं का ध्यान रखना चाहिए। वस्तुएं चोरी हो सकती है, जीवन में ऐसा एक बार जरूर होता है। शुक्रदेव यदि कृतिका, रेवती, स्वाति, पुष्प या अश्विन नक्षत्र में विराजमान हो, मैंने ऐसा देखा चाहिए जीवन में लेट जरूर हो जाए, लेकिन सुख और समृद्धि की प्राप्ति इस व्यक्ति को जरूर होती है। भले आपको ऐसा भी लग रहा है कि आमदनी अटनी तो खर्चा रुपया है, लेकिन आने वाला समय आपके पक्ष में होगा। यदि शुक्रदेव जिन जिन नक्षत्रों में मैंने बताया ऐसा है, यदि ऐसा है तो कमेंट करिएगा, न माना है। बात करते हैं कर्क राशि, पंचम भाव में चंद्रदेव, पंचम भाव में चंद्रदेव बृहस्पति देव और शनिदेव के नक्षत्रों में संचरण करें। कामकाज, कारोबार, नौकरी, व्यवसाय, समाज और परिवार में एक संतुलन बनेगा, लाभ की प्राप्ति होगी, लेन देन के मसले ठीक रहेंगे, मार्केट में साख बढ़ेगी, शिक्षा के क्षेत्र में उत्तम अवसर और खेल के मैदान में युवाओं को लाभ और सफलता का अच्छा मौका मिलेगा। लेकिन बहुत जरूरी है, नवीन कार्य में जल्दबाजी उचित नहीं है, संयम से काम लें, सहकर्मियों से तालमेल बनाकर चलें, कला और कौशल के क्षेत्र में प्रयास सफल होंगे और किसी सभा और सोसाइटी में जाने का मौका भी मिलेगा। पढ़ाई में अधिक मेहनत का पूर्ण फल मिलेगा, शिक्षा में सफलता मिलेगी और कॉलेज हो चाहे स्कूल हो चाहे यूनिवर्सिटी में उत्तम अवसर है। क्या करें? कार्य सफलता के लिए समझौता करें, क्या ना करें। चिकित्सा के क्षेत्र में लापरवाही नहीं करें। शुभ अंक चार, शुभ रंग सफेद। भाग्य आपके पक्ष में साठ परसेंट लाभ का संकेत है कर्क राशि वालों। ओम पदम ध्वजाय च विद्महे हेम रूपाय च धीमहि तनो सोम प्रचोदयात्। इस मंत्र के जाप से कष्ट परेशानी और दुखों में कमी आएगी। नमन बात करते हैं सिंह राशि, चतुर्थ भाव में चंद्रदेव, चतुर्थ भाव में चंद्रदेव बृहस्पति और शनिदेव के नक्षत्रों में संचरण कर रहा है। सितारे की चाल इस बात का संकेत है परेशानी है, कष्ट है और तनाव है। मानसिक और शारीरिक तनाव दोनों ही है। किसी अपनों का सहयोग नहीं मिलने से मन में निराशा उत्पन्न होगी। धन और समय का अपव्यय है और यात्रा में कष्ट है। विद्यार्थी और युवाओं को लापरवाही और असावधानी दुख का कारण बनेगी। तथाकथित मित्रों पर अंधा विश्वास नहीं करे, मित्र मंडली धोखा देगी। परिवार में कलह और मन में निराशा के भाव है, थोड़ा सा सावधान से काम करें। क्या करें? बहुत जरूरी अपने विचारों में संतुलित रखें और परिवार की सलाह लें। क्या ना करें, किसी के कार्य में दखल अंदाजी नहीं करें। शुभ अंक तीन, शुभ रंग पर्पल। भाग्य आपके पक्ष में केवल पैंतीस परसेंट लाभ का संकेत है सिंह राशि वालों। ओम अश्व ध्वजाय च विद्महे पास हस्ताय धीमी तनो सूर्य प्रचोदयात्। इस गायत्री का जाप करने से कष्ट परेशानी और दुखों में कमी आएगी। नमन। और बात करते हैं कन्या राशि, तीसरे भाव में चंद्रदेव, तीसरे भाव में चंद्रदेव बृहस्पति देव और शनिदेव के नक्षत्रों में संचरण गुरु का जो शुभ और लाभदायक। व्यापार में उन्नति का अवसर मिलेंगे।
सास और पुरुषार्थ से प्रशासनिक क्षेत्र में सफलता मिलेगी और भाई बंधुओं का सहयोग मन को प्रसन्नता प्रदान करेगा। आर्थिक स्थिति में सुधार होगा। संपूर्ण परेशानियों का से राहत मिलेगी, चाहे वो कैरियर हो, चाहे शिक्षा का क्षेत्र हो, चाहे व्यवसाय हो, चाहे नौकरी हो, हर जगह सफलता मिलेगी। शादी विवाह के मसले हल होंगे, अलगाववाद की स्थिति समाप्त होगी। क्या करें? रुके हुए कार्य को पूर्ण करने का प्रयास करें। क्या ना करें? व्यर्थ की कहा सुनने में समय नष्ट ना करें। शुभ अंग आठ, शुभ रंग हरा। भाग्य आपके पक्ष में पचासी परसेंट लाभ का संकेत है। कन्या राशि वालों, ओम गज ध्वजाय च विद्महे शुक्र हस्ताय च धीमहि तनो बुध प्रचोदयात्। इस मंत्र का जाप करना आपके लिए उत्तम रहेगा, नमूना रहे। और बात करते हैं तुला राशि। तुला राशि वालों के लिए चंद्रदेव दूसरे भाव में और दूसरे भाव में चंद्रदेव बृहस्पति देव शनिदेव के नक्षत्रों में संचरण करें। ग्रह गोचर कामकाज कारोबार नौकरी व्यवसाय समाज और पर, परिवार के लोग समन्वय का संकेत दे रहे। सभी लोग चारों ओर से कंधा से कंधा मिलाकर आपका सहयोग करेंगे और परिवार सदा आपके साथ खड़ा रहेगा। बस छोटी सी आपकी जो आदत है ना जल्दबाजी, उससे बचिएगा। बड़े बुजुर्गों की सलाह को इग्नोर मत करिएगा और थोड़ा सा खर्चा पे नियंत्रण रखिएगा। कारोबार भी लाभ है, नौकरी में उत्तम अवसर है, धन की प्राप्ति भी होगी। बस व्यर्थ की यात्राओं को इग्नोर करने की कोशिश करिएगा। थोड़ा सा ईश्वर चिंतन और निचेतना की ओर लगाव लगाइएगा। विद्यार्थी युवाओं को सफलता है, आगे बढ़ने का मौका, लेकिन व्यर्थ का दिखावा और वाद विवाद से दूर रहना बहुत जरूरी है। चाहे शिक्षा हो चाहे कैरियर के क्षेत्र में वाद विवाद से दूर रहना बहुत जरूरी है। क्या करें? मित्रों की मदद करें, क्या ना करें, स्वास्थ्य के प्रति लापरवाही नहीं करें। शुभ रंग नौ, शुभ रंग सफेद। भाग्य आपके पक्ष में साठ परसेंट लाभ का संकेत तुला राशि वालों। ओम अश्वध्वजाय च विद्महे धनुहस्ताय च धीमहि तनो शुक्र प्रचोदयात्। ये शुक्रदेव की गायत्री है। इस गायत्री का जाप करने से कष्ट परेशानियां दुखों से छुटकारा मिलेगा। नमूना और बात करते हैं वृश्चिक राशि। लगन भाव में चंद्रदेव और लगन भाव में चंद्रदेव बृहस्पति देव और शनिदेव के नक्षत्रों में संचय करें। सितारों की चाल अनुकूल शास्त्र और पराक्रम से इच्छित कार्य पूरे होंगे। कारोबारी वार्ता सफल रहेगी, धन लाभ होगा, भाई बंधु और मित्रों का सहयोग प्राप्त होगा और यात्रा में प्रसन्नतादायक वातावरण रहेगा। क्रिएटिविटी के क्षेत्र में युवाओं को उत्तम अवसर है। प्रोडक्शन की लाइन में अच्छा लाभ मिलेगा। धन प्राप्ति, एजुकेशन, फिल्म इंडस्ट्री के लिए भी आज का दिन युवाओं के लिए अच्छा रहेगा। इस समय जिस तरह का है कई मायनों में पूर्ण सफलताएं नजर आ रही, मनोविश्वास की पूर्ति नजर आ रही है। क्या करें? नए लोगों से संपर्क बढ़ाए, क्या ना करें, दूसरों के कार्य को नुकसान पहुंचाने की प्रयास नहीं करें। शुभ अंक सात, शुभ रंग मैरून। अभाग्य आपके पास 95% का संकेत लाभ का आ रहा है। क्या करें? वृश्चिक राशि वालों, ओम वीरध्वजाय च विद्महे विघ्न हस्ताय च धीमहि तनो भौम प्रचोदयात्। इस मंगल गायत्री का जाप करने से सफलता में चार चांद लग जाएगा। नमन बात करते हैं धनुराशि। बारहवें भाव में चंद्रदेव और बारहवें भाव में चंद्रदेव बृहस्पति देव और शनिदेव के नक्षत्रों में संचय करें। इसमें प्रतिकूलता, परेशानी और कष्ट का संकेत है। उलझन है, थकान है, सामाजिक और पारिवारिक संकटों का संकेत भी है। धर्म को लेकर अनर्गल बयानबाजी मुसीबत में डाल सकती। इच्छाओं पर अंकुश नहीं रखा तो परेशानी आ जाए। पारिवारिक और निजी संबंधों में मनमुटाव है। सरकार से हानि और वाहन से चोट का संकेत है। असंतुष्टि परेशानी देगी, सावधानी से काम करें। रातें भ्रमण नहीं करें, गलत संगत से दूर रहे। क्या करें? जो रुके हुए कार्य उनको पहला पूर्ण करें। क्या ना करें, बेवजह दूसरों पर शंका ना करें। शुभ अंक छह, शुभ रंग क्रीम। भाग्य आपके पक्ष में केवल चालीस परसेंट लाभ का संकेत है।
धन राशि वालों, ओम वृषभध्वजाय च विद्महे घृणी हस्ताय च धीमहि तनु गुरु प्रचोदयात्। इस गायत्री का जाप करने से कष्ट परेशानी दुखों में कमी आएगी। नमन। और बात करते हैं मकर राशि में, उस पहले हर रोज की समस्या समाधान में आज का उपाय। बहुत से मित्रों ने कहा साहब हम अपनी मेहनत करते हैं, अपना संघर्ष करते हैं, लेकिन अपनी मेहनत, अपनी परिश्रम, अपने संघर्ष का हक हमें नहीं मिलता। हमारा हमारा अपना हक हमें नहीं मिल रहा है। हमारी पैतृक संपत्ति है, हमारा धन है, लेकिन हमारी पैतृक संपत्ति और हमारा धन हमें नहीं मिलता। हम क्या करें? ये उपाय ग्यारह शनिवार करना है। और शनिवार के दिन भी शनि के चौगड़िए के दिन ग्यारह चितकबरी कौड़ी ले लीजिए और इस कौड़ी को महीन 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 पीस दीजिए। कौड़ी के साथ ग्यारह लौंग को भी पीस लीजिए और पीस कर दोनों को जला दीजिए। पीसी हुई कौड़ी और लौंग जो जमीन जायदाद पैतृक आपकी संपत्ति है और आपको नहीं मिल रही वहां डालकर आ जाइए। ये लगातार तैंतालीस दिन करना भाई। यदि घर कोई है तो चारों कोनों पे करना, जमीन प्रॉपर्टी है तो उसके भी चारों कोनों पे करना। हाँ, राहु काल नहीं हो, भद्रा नहीं हो, यमकाल नहीं हो, इस बात का ध्यान रखना। नमन बात करते हैं मकर राशि। ग्यारहवें भाव में चंद्रदेव और ग्यारहवें भाव में चंद्रदेव बृहस्पति और शनिदेव के नक्षत्र में संचरित समय उत्तम है। मित्रों और पारिवारिक जनों का सहयोग प्राप्त होगा। पूर्व नियोजित कार्य पूर्ण होंगे। आर्थिक स्थिति में सफलता मिलेगी। यात्रा सुखद रहेगी। नौकरी में समय आपके लिए अनुकूल है। हर दृष्टिकोण से आज का दिन शुभ बीतेगा। सरकारी कार्य में सफलता मिलेगी। सरकारी अफसरों का सहयोग मिलेगा। घर और खुशी का वातावरण रहेगा। कैरियर और एजुकेशन के क्षेत्र में उत्तम अवसर मिलेगा। क्या करें? हिम्मत और साहस से कार्य क्षेत्र में डटे रहे। क्या ना करें? अत्यधिक आत्मविश्वास न रखें आज। शुभ अंक छह, शुभ रंग ग्रे। भाग्य आपके पचहत्तर परसेंट लाभ का संकेत है। मकर राशि। ओम कागध्वजाय च विद्महे खड्गहस्ताय च धीमहि तन्नो मंदी प्रचोदयात्। इस मंत्र का जाप कष्ट परेशानियां दुखों में कमी लाएगा। नमन बात करते हैं कुंभ राशि। दसम भाव में चंद्रदेव और दसम भाव में चंद्रदेव बृहस्पति देव और शनिदेव के नक्षत्र में संचरित ग्रह गोचर अनुकूल है। आज अच्छे मैत्रीपूर्ण संबंधों का लाभ मिलेगा। तनाव परेशानी कष्ट उठा पटक उसमें कमी आएगी। कारोबारी स्थिति मजबूत होगी। धन लाभ के अवसर मिलेंगे। राजनीति के क्षेत्र में पद और प्रतिष्ठा बढ़ेगी। प्रयत्न से सफलता है। उच्च शिक्षा के क्षेत्र में विशेष लाभ मिलेगा। युवा वर्ग के पीछे चली आ रही अनावश्यक परेशानी से कमी आएगी। प्रयत्न परिश्रम का पूर्ण फल मिलेगा। नौकरी और कारोबार में अच्छे अवसर मिलेंगे। क्या करें? वाणी की अनुकूलता बना कर रखें। क्या ना करें? कारोबार के क्षेत्र में लापरवाही नहीं करें। शुभ अंक तीन, शुभ रंग भूरा। भाग्य आपके में सत्तर परसेंट लाभ का संकेत है कुंभ राशि वालों। ओम काग ध्वजाय च विद्महे खड्गहस्ताय च धीमहि तन्नो मंदी प्रचोदयात्। इस मंत्र का जाप करने से कष्ट परेशानियां दुखों में कमी आएगी। नमन बात करते हैं मीन राशि। नवम भाव में चंद्रदेव और नवम भाव में चंद्रदेव बृहस्पति और शनिदेव के नक्षत्रों में संचर करें। गोचर इस बात का संकेत काम बनने की आवश्यकताओं की पूर्ति होगी। लेन देन के मसले ठीक रहेंगे। बुजुर्गों की सलाह से कारोबार में नौकरी में संतुलन बना रहेगा और दैनिक दिनचर्या नियमित रखने से स्वास्थ्य भी उत्तम रहेगा। लेकिन बहुत जरूरी है विचारों में सकारात्मक रखना, आलस्य और निष्क्रियता को अपने ऊपर हावी नहीं होने देना और खर्चे सोच समझ कर करना। अतिथि सत्कार में विशेष ध्यान रखना और वाणी पर थोड़ा सा संयम।
विद्यार्थी और युवाओं को मेहनत का पूरा फल मिलेगा, मन अनुकूल सफलता वाला परिवार और मित्रों का सहयोग मिलेगा। शिक्षा में किया गया परिश्रम अनुकूल सुफल दान करेगा, परिश्रम का पूर्ण फल मिलेगा। क्या करें? परिवार के साथ समय व्यतीत क्या न करें, अनावश्यक भागदौड़ को घर बैठे मोल न लें। शुभ अंक एक, शुभ रंग पर्पल, भाग्य आपके पक्ष में पैंसठ परसेंट लाभ का संकेत। मीन राशि वालों, ओम वृषभ ध्वजाय च विद्महे गणी हस्ताय च धीमहि तन्नो गुरु प्रचोदयात्। ये गुरुदेव की गायत्री श्रद्धानुसार जाप करेगा, कष्ट विघ्न बाधाएं परेशानी से कमी आएगी। नमो नारायण। फिर दर्शकों मित्रों साथियों, ये था बारह के बारह राशियों का राशिफल नक्षत्र गणनाओं के आधार पर मेरा निजी आकलन। न भय न भ्रम न भ्रांति न विवाद न तर्क, शकन उपनयन का अधिकार आपका था, आपका है, आप ही का रहेगा। मन मनो ये आपकी मर्जी। हाँ, आकलन मेरा था, मेरे से कोई भूल हो गई तो दोनों हाथ जोड़कर क्षमा मांगता हूँ। आप सुखी रहे, आप स्वस्थ रहे, समृद्धिशील रहे। शनिदेव के चरणों में मेरी प्रार्थना। नमो नारायण। राजस्थान का हर व्यक्ति जानता है कि daati maharaj गायों से बहुत प्यार करते हैं, बेटियों से बहुत प्यार करते हैं। हजारों सैकड़ों बेटियों के लिए जीवन के लिए मैंने अपना संपूर्ण जीवन दिया है और ये मेरा शौक था, मेरी राष्ट्र की धरोहर थी और ये करना मेरा कर्तव्य और कर्म था। मैं आपको किसी वजह से नहीं सुना रहा हूँ, बस खाली बता रहा हूँ कि ये मेरा जीवन का लक्ष्य रहा है। मनुष्य हूँ और मानव होने के नाते मेरा कर्तव्य है कि मैं अपनी राष्ट्र की सेवा करूं। मैं इस राष्ट्र का नागरिक हूं। तीस सालों से मैं बेटी बचाओ और गौ सेवा में अपना जीवन इस राष्ट्र के साथ लगाया है। वर्तमान परिस्थितियां आर्थिक दृष्टिकोण से मेरी अनुकूल नहीं है। धन नहीं मांग रहा हूं कि मुझे आप पैसे दीजिए, नहीं, पहले भी कभी नहीं मांगा और अब भी मैं नहीं कह रहा हूं। और ये मेरा अहंकार नहीं है, क्योंकि धन को लेकर मैं राष्ट्र के सामने कभी नहीं आया था। हमेशा मैंने ये कहा कि साहब सेवा करिए आप, मैं भी सेवा करता हूं, आप भी सेवा करिए, धन नहीं चाहिए। लेकिन वर्तमान में जो आर्थिक परिस्थिति है वो मेरे को ये कहने के लिए मजबूर कर रही है कि शनिधाम गौशाला की गायें दुखी नहीं रहे, इसके लिए मुझे आपका सहयोग चाहिए। और सहयोग के लिए मैं स्वयं आपके साथ खड़ा हूं, आपकी समस्याओं के समाधान के लिए। भाई आप अपनी जन्म कुंडली का अवलोकन कराना चाहते हैं, आप अपनी जन्म कुंडली बनाना चाहते हैं, आपको बहुत सी चीजों की जानकारी चाहिए, तो मैं आपके साथ खड़ा रहूंगा, पूरे साल खड़ा रहूंगा, जब तक जीऊंगा तब तक खड़ा रहूंगा। नंबर आ रहा है, इन नंबरों पर संपर्क करिए, आप मेरे से बात करिए, लेकिन इसकी एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था कर लीजिए। और इसीलिए मैंने कहा था कि भाई थोड़ा दिन इस समय मैं परेशानी में हूं और मेरी गायें चारों को लेकर थोड़ी सी परेशान हैं, ऐसा हृदय से आया। लोगों ने कहा कि राष्ट्र आपसे प्यार करता है daati maharaj, एक बार निवेदन करिए। तो मैं दान नहीं मांग रहा हूं, फिर भी मैं अभी भी मैं मेरा ये अहंकार नहीं है साथियों।
मेरा राष्ट्र सर्वोपरि है, मैं ये नहीं कह रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं मैं परिश्रम करूंगा आपके लिए और परिश्रम के एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था करिए। शनि भगवान आपकी रक्षा करे और आपका जीवन सदा खुशियों से भरा रहेगा, ऐसा मेरा निवेदन। और वे लोग जो सक्षम है, सामर्थ्यवान है और जिन्हें daati maharaj के ज्योतिषीय समाधान की आवश्यकता नहीं, तो उनको मेरा प्रणाम। क्योंकि बहुत से लोगों को मैंने देखा है पिछले एक महीने में लगभग लगभग 20 से 25-50 लोग ऐसे भी हैं। मैं उन सब के प्रति अपना आभार प्रकट करता हूं और ये सहयोग मैं जीवन भर याद रखूंगा। मित्रों, समय ऐसा है कि मेरी परिस्थिति आर्थिक दृष्टिकोण से अनुकूल संकेत नहीं दे रही है, इसलिए मैंने राष्ट्र से कहा कि शनिधाम गौशाला में परेशानी नहीं चाहिए। सरकार सपोर्ट कर रही है, अपनी सीमाओं में रहते हुए जो सरकार करती है, लेकिन उससे पूरा नहीं पड़ता है, ये आप भी जानते हैं। शासन की अपनी एक सीमा है और अपनी मर्यादा है, और शासन के पास और बहुत से काम है। लेकिन फिर भी मैं आप सभी का धन्यवाद देते हुए हृदय से पुनः एक बार निवेदन करना चाहता हूं कि आपको लगता है कि daati maharaj के साथ शनिधाम गौशाला में खड़ा रहना है, नंबर है, जरूर सहयोग करें। मेरा कोई दबाव नहीं है, प्रार्थना थी। ओम नमो नारायण, ओम नमो।